Hello everyone, welcome back to my channel. This is Pawan Khanal. I hope you all are doing good. Ketogenic diet क्या होती है, कीटोजेनिक डाइट को किस तरीके से फॉलो करना है और कीटोजेनिक डाइट को फॉलो करने के क्या रिजल्ट आते हैं, किस कितने रिजल्ट आते हैं, इस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखते रहना, सो that आपको अच्छे से समझ आ सके कि कीटोजेनिक डाइट क्या है। गाइस देखिए, कीटोजेनिक डाइट को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा, जब आप कोई एक कन्वेंशनल डाइट फॉलो करते हो, जब आप कोई कार्बोहाइड्रेट बेस्ड डाइट फॉलो करते हो, तो वो किस तरीके से वर्क करता है। देखिए, जब आप कभी भी कार्बोहाइड्रेट बेस्ड डाइट खाते हो ना, उसमें आपका कार्बोहाइड्रेट किस तरीके से बॉडी में जाके आ, किस किस प्रोसेस से होकर गुजरता है वो बता देता हूँ। आपकी बॉडी में डाइजेशन का प्रोसेस होता है और जब ये डाइजेस्ट हो जाता है कार्बोहाइड्रेट बॉडी में जाके, तो ये तीन जगहों पे जाता है। पहला जाता है आपके ब्लड पे, दूसरा जाता है लिवर पे, तीसरा जाता है आपके मसल पे। ये तीन कार्बोहाइड्रेट की स्टोरेज की जगहें होती हैं, जगह होती हैं। कीटोजेनिक की बात कर लेते हैं। कीटोजेनिक डाइट में आप कार्बोहाइड्रेट को नहीं लेते हैं बाय the way, और फैट से मतलब मेजरली आप फैट खाते हो और थोड़ा प्रोटीन रखते हो, कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल ऑलमोस्ट बंद होता है। जब आप कीटोजेनिक डाइट में फैट मेजरली खाते हो और कैलोरी डेफिसिट क्रिएट करते हो, तो बॉडी में जितना पहले तो आपने फैट खाया है वो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जाएगा, उसके बाद उसका डाइजेशन होगा, उसके बाद क्योंकि आप तो कार्बोहाइड्रेट खा नहीं रहे हो, और कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, और कार्बोहाइड्रेट को आपने हटा दिया है, तो अब बॉडी क्या करेगी, जो आपने फैट डाइट में ज़्यादा खाया है, प्रोटीन तो आपने कम ही रखा है इसमें, कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल बंद है, तो आपने जो फैट ज़्यादा खाया है ना, बॉडी यहाँ से एनर्जी उठाएगी, और आप ऑलरेडी कैलोरी डेफिसिट क्रिएट कर रहे हो। तो जब ये फैट ख़त्म हो जाएगा जो आपने खाया है, तो बॉडी क्या करेगी, आपकी बॉडी में जो स्टोर्ड फैट है, जो कि फैट अक्यूमुलेटेड है, बॉडी वहाँ से एनर्जी उठाना स्टार्ट करेगी। इस तरीके से कीटोजेनिक डाइट वर्क करती है और इसलिए कीटोजेनिक डाइट में थोड़ा फास्ट रिजल्ट आते हैं। तो अब बात करते हैं कीटोजेनिक डाइट में डाइट किस तरीके से फॉलो करनी है या फिर इसके मैक्रोन्यूट्रिएंट क्या होते हैं। देखिए गाइस, कीटोजेनिक डाइट एक फैट डोमिनेंट डाइट है। इसमें आपके मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में मेजरली आपको फैट खाना है, बाकी कार्बोहाइड्रेट आप में इसको नहीं खाना है। आप में आपने इसको इसमें मैक्रोज को कुछ इस तरीके से रखना है, अपने फैट्स को रखना है आपको, डाइटरी फैट्स को 80%, 15 टू 18% आपको, पहले मैंने 80% फैट बताया है, अब 15 से 18% आपको प्रोटीन लेना है, बाकी 2 से 3% के आसपास कार्बोहाइड्रेट आ जाए। वैसे आप ट्राई करोगे कि कार्बोहाइड्रेट आपको जीरो रखना है, नील रखना है, बट इनडायरेक्ट फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट आ जाता है फाइबर की फॉर्म में, तो आपको अगर इनडायरेक्ट फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट लोगे तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। By the way, he is my pet Noddy, meet him, ये मेरे पास आने के लिए ट्राई कर रहा है। सो एक बार नोडी से हाय।
हाय करो जल्दी। चलो परेशान मत करना, आप उधर जाओ, मैं वीडियो बना रहा हूँ, जाओ उधर जाओ। हाँ जी, सो मैं आपको समझा रहा था कि अब बात करते हैं कि इससे किस तरीके के रिजल्ट आते हैं। देखिए, जब आप कीटोजेनिक डाइट फॉलो करते हो ना, स्टार्टिंग में तो आपकी बॉडी से जो ग्लूकोज स्टोर्ड है आपकी बॉडी में, ब्लड में, लिवर में और मसल ग्लाइकोजन में जो कार्बोहाइड्रेट स्टोर्ड थी वो धीरे धीरे डिप्लीट होना स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद फिर बॉडी अपनी बॉडी, क्योंकि जो कार्बोहाइड्रेट होता है ना, ये अपने साथ वाटर के मॉलिक्यूल्स को होल्ड करके रखता है। तो जब ये ग्लाइकोजन यानी कि कार्बोहाइड्रेट धीरे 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 करके डिप्लीट होने लगता है बॉडी से, तो वाटर भी धीरे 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 कम होने लगता है। तो स्टार्टिंग के एक हफ्ते तक आपका शायद दो से चार किलो तक लूज़ हो सकता है, जो कि वाटर वेट होगा। उसके बाद पूरी रियल गेम स्टार्ट होती है, उसके बाद फैट लॉस होना स्टार्ट होता है और इसके साथ साथ थोड़ा सा मसल लॉस भी हो सकता है। वो डिपेंड करेगा कि आपने अपने प्रोटीन इंटेक को अच्छे से रखा है या नहीं रखा है। वैसे अगर आप अच्छे से नहीं भी रखते हो, आई I mean थोड़ा बहुत प्रोटीन ऊपर नीचे हो जाता है तो ज़्यादा मसल लॉस नहीं होता, क्योंकि इस डाइट में ल्यूसीन नाम का एक एमिनो एसिड होता है, वो अपना आप प्रोड्यूस करती है बॉडी, और जो ल्यूसीन होता है ये ज़्यादा मसल लॉस होने नहीं देता है। बट स्टिल आपको अपना प्रोटीन जो मैंने बताया था पंद्रह से अठारह परसेंट रखना है, सो that ज़्यादा मसल लॉस ना हो। सो, इस तरीके से इसमें फैट लॉस अचीव होता है। सो I hope ये आपको वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आई और आपको अपने किसी टॉपिक पे वीडियो बनाना है तो आप मुझे Instagram पे अप्रोच कर सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.